हेलो फ्रेंद्स आइम अकांग्शा मातुर वेलकम तू माइ चैनल मैट्स विद अकांग्शा मातुर आज हम क्लास सेवन नंबर सेकिंड का टू एक्सराइज 2.3 करेंगे सॉल्व करेंगे वन बाइ फॉर ओफ वन बाइ फॉर पार्ट आपको निकाना है तो कैसे सॉल्व करते जैसे हमने 2.2 में मल्टिप्लाइब करके सॉल्व कर रहे थे है वन बाइ-फॉर तो क्या हो जाएगा 1 बाइ-4 आप, यानि 1 बाइ-4 निकाना है यह निकानाफ इस का बी पर यह वाला है 3. 20 लाओ ट्री। और 2 सी पार्ट 1. 4 आपसाफ 4 बनिट 1.5 3件 साइच्पार्ट यू को यह विदि आखात हमें 1 आपन धुटिर ही व्लिटर 1.5 3 2 सी क्योंट हें 1.7 बर 8 Een.TO आपनिय। नढ़ी, साफिफू आपसा यू. of के जगे हैं क्या यूज़ करते हैं multiply 2 7 into 9 63 1 by 7 of 6 upon 5 6 upon 35 1 upon 7 multiply 3 upon 10 3 upon 70 next question question number second multiply and reduce to the lowest form same 2.2 में हमने इसी तरह के questions किये थे सिर्फ multiply किया था mix fraction को improper fraction में convert किया फिर multiply किया then answer निकाला हमने 2 upon 3 multiply 2 2 upon 3 इसको solve करेंगे क्या हो जाएगा 3 into 2 6 6 plus 2 8 8 upon 3 2 upon 3 2 upon 3 multiply 2 2 upon 3 इसको हमने शाल किया 3 2 just 6 6 plus 2 8 upon 3 2 upon 3 multiply 8 upon 3 2 into 8 16 3 into 3 9 2 upon 7 multiply 7 upon 9 ये सिम्ब दिया था में 7 से 7 कट गया तो 2 upon 9 आंसर 3 upon 8 multiply 6 upon 4 multiply किया हमने 18 upon 32 इसको हमने इसको हमने सिम्पलेस फॉर्म में किया 9 upon 16 दोनों ही 2 से चाहते है 2 9 से और 2 16 9 by 5 multiply 3 upon 5 9 3 से 27 5 5 से 25 1 upon 3 multiply 15 upon 8 तो आंसर क्या हुआ है 1 into 15 15 3 into 8 24 3 से जोनों ही चाहते है 3 5 से 15 3 8 5 upon 8 11 upon 2 multiply 3 upon 10 11 into 3 33 2 into 10 20 4 upon 5 multiply 12 upon 7 12 पोसर 48 5 से 35 सिम्पली आपको आपकी टेबल आनी चाहिए आप इजीली multiply करते चले चाहेंगे Q नमबर 3 Multiply the following fraction Same procedure, Same questions सिर्फ आपको multiply करते चाहना है Mixed fraction को आपको improper fraction में convert करना है और multiply करना है 2 upon 5 multiply 5 1 by 4 4 तो 4 फाइज है 20 प्लस 1 21 upon 4 21 upon 10 इसको mix fraction में हमने convert कर दिया आपको लिखा हो तो आप जरूगी जिए और नहीं लिखा है तो कोई भी जरूवत नहीं 6 2 upon 5 5 6 आप 30 30 plus 2 32 upon 5 32 upon 5 Multiply 7 upon 9 Solve किया 224 upon 45 Next 3 upon 2 Multiply 5 1 by 3 3 5s are 15 15 plus 1 16 upon 3 3 is a 3 cancel कर दिया 16 divided by 2 किया तो 8 answer आया Answer is 8 5 by 6 5 by 6 multiply 2 3 by 7 7 2 is a 14 14 plus 3 17 upon 7 85 upon 42 Mixed Fraction में हमने कर दिया 3 2 upon 5 Multiply 4 upon 7 5 3 is a 15 15 plus 2 17 upon 5 4 upon 7 68 upon 35 2 3 by 5 5 2 is a 10 10 plus 3 13 upon 5 Multiply 3 39 upon 5 So कि अले किया 7 4 upon 5 Mixed Fraction Mixed Fraction से Improper में करते हैं First 7 3 is a 21 21 plus 4 25 upon 7 Multiply 3 upon 5 5 की टेबल में जाता है 5 3 is a 15 15 upon 7 Question No.4 है हमार इदेफा हैं हमार लगाए हैं हमार पल विज is greater यह दो नमबर दे रखे हैं और यह दोनो नमबर दे रखे हैं और यह दोनों नमबर दे रखे हैं हैं उन्होंने कहा हैं int everybody numbers में से कौन सा बढ़ा है सबसे पहले हम इनको simplest form में करेंगे यानि multiply करके answer लेके आएंगे फिर इनको denominator same करेंगे देन हम decide करेंगे which is greater 2 upon 7 of 3 upon 4 of attack हम क्या use करते हैं multiply 2 upon 7 multiply 3 upon 4 यह और की जगे मैंने box बना दिया क्योंकि हमें पता है greater than less than equal to के लिए हम इस तरह के box बनाते हैं तो हमें easy रहता है 3 upon 5 multiply 5 upon 8 off की जगे multiply यूज़ किया तो से तो 3 upon 14 इधर 5 से 5 कच हुआ answer is 3 upon 8 अब आप एक बात देखिए जब भी हम greater than smaller than ऐसी चीज़े पूछते हैं fractions में तो उनकी denominator same होने चाहिए या तो हम उसे LCM लेके फिर same करते हैं या फिर जो सबसे easiest way पढ़ता है वो यह denominator का multiply मैंने इधर दोनों से कर दिया इसके denominator का multiply मैंने इस fraction से कर दिया इसके बाद answer आया 24 upon 112 42 upon 112 दोनों के denominator same हो गए और जब denominator same हो चाते हैं तब हम easily check कर सकते हैं which is greater अब इसमें से आपको दिख रहा है इसका जो ओरिजन नमबर था वह आपको लिखना है कि हाँ 3 upon 5 और 5 upon 8 इस ग्रेटर सेम नेक्स कोशिन वन बाइ टू ऑफ ऑफ की जगे क्या यूज करेंगे multiply और और की जगे हम क्या बना रहे थे box 2 upon 3 ऑफ 2 by 3 multiply 3 upon 7 अब इसमें जो easiest way में हमें simplest way में दिख रहा है इधर जो बचा क्या बचा 3 upon 7 इधर 2 upon 7 denominator दोनों में सेम है इसलिए हमें इसमें कुछ भी करने की ज़रुवत नहीं है अब आप ऐसे ही चेक कर सकते हैं which is greater 3 upon 7 3 upon 7 का original number क्या है half of 6 upon 7 next question question number 5 सेलिल plants 4 saplings in a row उसने 4 saplings एक ही row में ऐसे लगाई है in her garden the distance between two adjacent saplings is 3 by 4 यानि इन दो के बीच की जो distance वो कितना है 3 by 4 find the distance between the first and the last saplings तो आपको यह पता लगाना है कि यहां से first to last की saplings का distance कितना है जलिली plants saplings in a row कितने लगाए उसने four saplings लगाए distance between two adjacent adjacent means आसपास के जो होते है saplings is 3 by 4 meter ऐसे उतने distance between the first and the last sapling तो कितने sapling यूज़ किये थे उसने 4 और हर की बीच के difference कितना है 3 by 4 तो कैसे solve करेंगे 4 multiply 3 by 4 तो answer is 3 meter यानि first and last sapling के difference कितना है 3 meter का next question question number 6 लीपिका reads a book for 1, 3 upon 4 hours everyday वो रोज इतने घंटे बुक पड़ती है she reads the entire book in 6 days उसने 6 days में ये पूरी बुक complete कर ली how many hours in all were required by her to read the books उसको total कितने घंटे लगे पड़ाई वो बुक कम्प्रीट करने में एक दिन में इतना दाइम लग रहा है उसने 6 दिन में खतम कर दिया 6 days में खतम कर दिया तो क्या करेंगे एवरी डे का जो आवर है उसको multiply करेंगे 6 से लिपिका रीड़ एवरी डे वन 3 अपन 4 आवर्स इसको हमने मिक्स फ्रेक्शन से इंफ्रॉपर में किया 7 अपन 4 आवर्स शी रीड एंटायर बूक इन 6 देज आवर्स इन ओल रिक्वार्ड बाइ लिपिका तो रीड़ देज बूक अभी मैंने बताया क्या होगा 6 मुल्टिप्लाय सेवन अपन 4 21 अपन 2 मुल्टिप्लाय करने पर 2 3 जा 2 7 जा 2 जा 7 जा 21 और निचे 2 हावर्स इसको टोटल कितने हावर्स लगे 21 अपन 2 ओके नेक्स्क्ष्ण पूसर नमबर 7 अकार रं 16 किलोमेटर यूजिंग 1 लीटर ऑफ पेट्रोल एक लीटर पेट्रोल में वो कितना चल रही है तो क्या करेंगे इसका मुल्टिप्लाय कर देंगे 16 से इसको पहले सिम्प्लेस फॉर्म में कंवर्ट करेंगे 16 इंटू 11 अपन 4 इसको टेबल में 16 आता है 11 इंटू 4 44 किलोमेटर यानि इतने पेट्रोल में इतने लीटर में वो 44 किलोमेटर चलेगे 44 किलोमेटर नेक्स कोशन कोशन नमबर 8 प्रोवाइड नमबर इन दा बॉक्स सब्सक्राइब इस ब्लांक बॉक्स इकोल टू 10 अपन 30 उन्हाने कहा है कि इस बॉक्स में क्योंसे वैल्यू आएगी यह आपको बतानी है अब आप खुदी चेक करके मुझे बताएए तू में तू नमबर में आप किस नमबर का मल्टिप्लाइब करेंगे कि आपकी वैल्यू 10 आ जाएगी तिंक टू फाइज होता है तो यह नमबर तो मिला हमें 5 अपन 3 और 30 3 की टेबल में 30 कब आता है 10 3 x 10 30 हो गया तो हमें जो फ्रैक्शन मिला जो इस बॉक्स में आएगा वो कितना आएगा 5 अपन 10 अब इसी में रिलेडेद एक नेक्स कोशन पूचा है इन इस बॉक्स में हमें कौन सा नमबर मिला 5 अपन 10 का मिला अब उसका सिंप्लेस्ट फॉम बताना है सिंप्लेस्ट फॉम हमने किया 5 अपन 10 का क्या हो जाएगा 5 से दोनों चले जाएंगे 5 अपन फाइव फाइव अपन तो आंसर इस वन अपन टू सेम एज इस नेक्स कोशन भी है प्रोवाइड दा नमबर इन दा बॉक्स सच था अपन फाइव अब आप थोड़ी दर के लिए खुद सोची इसका अंसर क्या होगा थी की टेबल में 24 का बाता है कि टेबल में 75 का बाता है फाइव इंटू 15 75 होता है तो इस टाइम जो हमें फ्रैक्शन मिला वह कौन सा मिला एथ अपन फिफ्टीन अपन फिफ्टीन दा सिंप्लेस्ट फॉर्म ऑफ द नमबर ऑप्टेन इन इस बॉक्स कौन सा बॉक्स इस बॉक्स में क्या नमबर मिला हमें 8 अपन फिफ्टीन इसका सिंप्लेस्ट फॉर्म हमें लिखना है एथ अपन फिफ्टीन का तो सिंप्लेस्ट फॉर्म इसका कुछ नहीं होता तो अंसर इस एट अपन फिफ्टीन इस बॉक्स में क्या आएगा फाइव अपन टैन इधर अंसर क्या आए We can do math easily.